ये पिक्चर देख के आनी चाहिए अपने को, ये पिक्चर देख के आनी चाहिए, हिंदू है हम, हिंदू है हम, हिंदू है।
हमारे हिंदू भाई लोग के साथ में किया है वो सही नहीं किया है।
एक मतलब टेररिस्ट अटैक और उसके अंदर अल्लाह का नाम लेना तो यार ये गलत बात।
बहुत इमोशनल है यार।
औरत को नंगा करके और आरे मशीन पे चीर दिया जा रहा है।
जो हिंदू लोग के साथ में हुआ है कश्मीर में वो आगे के आगे के दौर में ना होना चाहिए।
ये फ़ोन है ना, ये फ़ोन, ये फ़ोन सोशल मीडिया, बस इसका हिट होने का कारण यही है।
या हमारे हिंदू भाई लोग से बोल रहा हूँ, कम से कम ये पिक्चर देखिए।
मेरा नाम कुशल है।
कुशल जी, अभी आपने फिल्म देखी है Kashmir Files, दिल से बताइए, सच्ची बताइए, कैसी लगी आपको ये पिक्चर पूरी?
ऐसा कुछ इसमें इतना कुछ खास नहीं लगा मुझे। पिक्चर एक, एक मतलब एक फ्री टाइम था मेरे पास, तो मैंने वो वो टाइम इधर स्पेंड किया हूँ। और पिक्चर के अंदर मेरे को एक गलत बात लगी, क्या ये आतंकवादी इसमें वो बताया गया है, एक मतलब टेररिस्ट अटैक और उसके अंदर अल्लाह का नाम लेना तो यार ये गलत बात है यार। वो एक टेररिस्ट अटैक है यार, और उनका कोई वो थोड़ी होता है, कोई मज़हब थोड़ी होता है आतंकवादियों का, तो वो बात गलत है।
जैसे कि कहते हैं कि कोई जात गंदा नहीं होता, उसके थोड़े बहुत लोग गंदे हो जाते हैं, ये भले आप कह सकते हो। हाँ जी, आप मुझे बताइए कि जो डायरेक्शन की बात की जाए, डायरेक्शन कैसा लगा आपको पूरी फिल्म का ओवरऑल?
ठीक है ना, ठीक है, बड़े बड़े कलाकार काम कर रहे हैं यार, ठीक है।
वैसे इस फिल्म की जो review रेटिंग्स आई थी वो पहले you know बहुत लोग बोल रहे हैं कि 5.5 स्टार्स देने चाहिए इस फिल्म को, या फिर I am D B पे 10 में से 10 मिले, आप कितने स्टार दोगे?
इसमें बस इसमें बस ये बताया गया है क्या हुआ क्या है, बस ये। मेरे हिसाब से अगर कोई मेरे से रेटिंग ले तो मेरे तो मैं उसको मतलब थ्री रेट है, थ्री स्टार दूंगा उसको।
अच्छा, तो क्या आप कैमरे पे देख के लोगों को बोलना चाहोगे कि आपको ये आके फिल्म थिएटर में देखनी चाहिए, नहीं देखनी चाहिए?
देखनी चाहिए, आपके पास फ्री टाइम है तो देखो आके।
अच्छा, ओके। और आखिरी सवाल, अ, ये फिल्म रिलीज हुई थी राधे श्याम के सामने। राधे श्याम एक बहुत you know पैसे ज़्यादा बजट वाली फिल्म थी, प्रभास था उसमें, पर उससे ज़्यादा हिट बड़ी ये हो चुकी है, तो क्या कारण लगता है आपको पर्सनली इसके हिसाब से?
ये फ़ोन है ना, ये फ़ोन, ये फ़ोन सोशल मीडिया, बस इसका हिट होने का कारण यही है।
जी। जैसे कि समझे, थोड़ा एक्सप्लेन कर पाए तो बड़ा मज़ा आता।
सोशल मीडिया मतलब एक जैसे कि मैं एक है ना, जैसे देशभक्त होते हैं और जैसे और कुछ होती है ना, वो लोग ये पिक्चर देख के आनी चाहिए अपने को, ये पिक्चर देख के आनी चाहिए, हिंदू है हम, हिंदू है हम, हिंदू है, बस वही है पिक्चर के अंदर और कुछ नहीं। तो कुछ हाँ ऐसा कुछ खास नहीं है, मतलब बस यही है क्या मतलब देख के आनी चाहिए।
धन्यवाद।
मुझे भी ऐसा लगा, मेरे दोस्त देख के आए पिक्चर, तो बाद में पिक्चर देखने के बाद में उनका कुछ भी ऐसा रिएक्ट नहीं था क्या यार तुझे भी देखनी चाहिए पिक्चर।
लेकिन ये था उनके पिक्चर देखने के पहले क्या देख के आनी चाहिए पिक्चर, अपने को देख के आनी चाहिए पिक्चर। और अब मेरे पास थोड़ा सा फ्री टाइम हुआ तो मैं आ गया, मैं फिर देख लिया, मेरा टाइम पास हो गया। That's it.
Thank you.
Movie सबसे बेस्ट मूवी है, लोगों को देखना चाहिए मूवी है, लोगों को जानकारी मिलना चाहिए कि हम जो हिंदू लोग के साथ में हुआ है कश्मीर में, वो आगे के आगे के दौर में ना होना चाहिए।
जी। जी।
हम जैसे हिंदू लोग को एकजुट होना चाहिए, क्योंकि जो कश्मीर में लोगों ने किया है, ये हमारे हिंदू भाई लोग के साथ में किया है, वो सही नहीं किया है, ठीक है। और होना चाहिए तो मैं हमारे जो मुख्यमंत्री है यहाँ के, उनसे मैं नम्र निवेदन करना चाहता हूँ कि ये इस पिक्चर को ना टैक्स फ्री करना चाहिए।
वाह सर, तो अगर एक्टिंग की बात करूँ तो आपको
एक्टिंग ज़बरदस्त एक्टिंग, anupam kher की एक्टिंग ज़बरदस्त एक्टिंग है उनकी, और वो डायरेक्टर जो भी है उन्होंने बहुत अच्छी पिक्चर निकाला ये, उनके लिए मेरा सल्यूट है। और ऐसी पिक्चर लोगों को दिखाए और हिंदू की जागृति पैदा करे, ठीक है मेरे लिए। Thank you.
पाँच स्टार में कितने स्टार दोगे आप इस फिल्म के लिए?
फाइव स्टार मेरे हिसाब से फाइव स्टार, पूरा फाइव स्टार देना चाहिए।
धन्यवाद सर।
मैं अभी ये तीसरी बार देखने जा रहा हूँ मूवी है।
क्या बात है, इतनी अच्छी लगी आपको?
हाँ, तीसरी बार मूवी इतनी अच्छी देखी मेरे को। अब ये तीसरी बार मैं मूवी देखने जा रहा हूँ और मैं लोगों से कहना चाहता हूँ कि मूवी देखे और लोगों की जागृति पैदा करे, या हमारे हिंदू भाई लोग से बोल रहा हूँ, कम से कम ये पिक्चर देखे।
जी। जी। जी।
Kashmir files मूवी जिसने भी बनाया है अग्निहोत्री जी, बहुत ही खूबसूरत पिक्चर बनाया है। और जो इसमें पिक्चर में जो कश्मीर के बारे में दर्शाया गया है, इसको देख के इंसान का रूह कांप जा रहा है कि हमारे इस देश में इस तरह की घटनाएं हमारे हिंदू भाइयों के साथ में हुई है, जिसकी जितनी कड़ी शब्दों में निंदा की जाए कम है।
जी।
और मैं सारा गुनाहगार इस चीज़ के लिए उस वक्त में जो सेंट्रल में सरकार रही है उसको दूंगा, और मैं किसी के बारे में कुछ नहीं बोलूँगा।
अच्छा, मुझे आपसे पूछना है कि जो एक्टिंग की बात की है जाए, अगर जितने एक्टर्स anupam kher, मिथुन चक्रवर्ती, दर्शन कुमार हैं और भी कई सारे you know star cast है इस मूवी की, आपको सबकी एक्टिंग कैसे लगी इस पिक्चर में?
इसमें जितने भी स्टार कार्ड्स हैं, छोटे से लेके बड़े तक, सबकी अपने आप में एक भूमिका बहुत खूबसूरत है। खासकर anupam kher जी की। anupam kher जी ने जो इसमें रोल अदा किया है, अब तक के इतिहास में मैंने पहली बार इस तरह के पिक्चर्स देखी है और उनके रोल की जितनी तारीफ की जाए उतना ही।
अच्छा, आखिरी दो सवाल। मैं देख रहा हूँ कि आपकी आवाज़ में नमी सी आ गई, आप इमोशनल हो चुके मूवी देखकर, तो मुझे बताइए कि कौन सा एक पट-, पूरी मूवी वैसे हम बहुत लोग सुन रहे हैं कि इमोशनल है, सीरियस है, बट अगर कोई ऐसा सीन है पर्टिकुलर जिसको देख के आपको लगा हो कि यार रोंगटे खड़े हो गए या फिर आंख में आंसू आ गए, गुस्सा आ गया, तो कौन सा सीन था आपके लिए?
जी, उसमें दो तीन सीन आया था। एक सीन ऐसा था कि जब वहाँ से, उम, सब पंडित लोग पलायन कर रहे हैं, ट्रक में जा रहे हैं, उसमें एक बच्ची को मतलब क्या बोलेंगे उसको पेशाब लगा हुआ है, तो गाड़ी में से ही जिस तरह से चादर उड़ा करके पेशाब कराया जा रहा है, दहशत की गाड़ी कहीं रोका नहीं जा रहा है कि नीचे उतरेंगे तो आतंकवादी मार देंगे, ये कर देंगे। फिर उसके बाद एक सीन उसमें लास्ट की जो थी, जो औरत को नंगा करके और आरे मशीन पे चीर दिया जा रहा है, उस वक्त तो हम लोगों का बदन मतलब बदन के एक एक बाल रोंगटे खड़े हो गए थे वो सीन देख करके। मैंने तो अपनी आंखें बंद कर ली। तो इस तरह के हमारे देश में ऐसा हुआ है। उस दौर में जिस जो सेंट्रल में सरकार रही हो, जो प्राइम मिनिस्टर रहा हो, सारा सबसे बड़ा गुनाहगार वो है, मैं उसी को गुनाहगार मानूंगा। अब तक के इतिहास की सबसे बड़ी पिक्चर ये साबित होने जा रही है मार्केटिंग के लहजे से देखा जाए तो, जो इसका आने वाले टाइम में जो ये बिजनेस करने वाली है, अब तक के इतिहास में मुझे नहीं लगता है कि कोई पिक्चर कर पाएगी।
यार पिक्चर तो बहुत अच्छा है, बहुत इमोशनल करती है मूवी। इतना मैं जानता हूँ कि कहते हैं कि प्रताड़ना, बर्बरता, हत्या, बलात्कार तो सिर्फ कश्मीरी हिंदुओं ने देखा है। मुझे लगता है कि आपको तो सिर्फ थिएटर में बैठ के, एसी में बैठ के आपको अपना फ्यूचर देखना है, क्योंकि अहिंसा परमो धर्म, मुझे लगता है कि इससे बढ़कर कुछ नहीं है। बहुत इमोशनल है यार। Thank
ऐसे you know बहुत, क्योंकि रिव्यूज़ इतने अच्छे आए हैं फिल्म को, you know ऐसा बहुत लोग बोल रहे हैं कि अच्छी फिल्म है, पर अगर मैं आपसे पूछूं कि कोई ऐसे एक सीन हो या फिर कोई ऐसे एक मोमेंट हो जिसमें आपको देखिए ना आँखों में रो, रोना आ गया हो, तो कौन सा सीन था वो?
यार पहले नंबर बात तो यह है कि हम सिर्फ इस चीज़ को देख के सिर्फ एहसास कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअल जिनके साथ ये हुआ है, हम मतलब दिमाग नहीं काम करेगा यार वहाँ तक। बहुत इमोशनल है और मेरे को लगता है इन सब चीज़ों को इतना साल तक किसी ने बताया नहीं। मतलब thanks Vivek agnihotri को, जिन्होंने इतनी फिर सारी अच्छी सारी चीज़ इतना मतलब दिल से दिखाया सारी मूवी, और मुझे लगता है कि यार एकदम दिल टूट गया यार। Thank you.
Acting की बात कैसे करो तो कैसे लगा?
Acting में यार anupam kher जी और हालांकि मिथुन जी ने, मतलब सारे एक्टर्स ने अपनी अपनी जो भी रोल किया है भाई, आउटस्टैंडिंग बहुत।
देखो आप मुझे यार बोल रहे हो तो मैं इसलिए आखिरी सवाल पूछना चाहता हूँ कि आप, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि आप बहुत इमोशनल हो चुके हो, तो कौन सा वो सीन था जिसको देखिए ना आप जनरली सोच रहे, आपको हो गया होगा कि
आ, यार सबसे बड़ी चीज़ है जो जेनोसाइड हुआ था लास्ट में दिखाया है कि जिन्होंने बताया कि 20-25 लोगों को एंडिंग में मार दिया था, ये तो एकदम सत्य घटना है और ऑब्वियसली वो चीज़ एकदम बहुत इमोशनल करने वाली थी। आ, मुझे लगता है कि ये कोई देख नहीं सकता यार वो सीन ऐसा था।
कैसी लगी आपको स्टोरी, कैसी लगी कि फिल्म कैसी लगी?
It was a very fantastic and true, uh, true story. I think justice has been denied. Now I, they, uh, they should be, it should not be delayed.
अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं कि जो स्टार कास्ट है, एक्टिंग की बात करूँ तो मैं सर एक्टिंग कैसे लगी आपको हर एक कैरेक्टर्स की?
Everything was good. All the actors, they, they did a very good work. Uh, even Parveen Joshi, eh, even uh, Anupam Kher, all were good, good in their characters and all that.
अगर मैं आपसे लास्ट सवाल पूछूं कि ऐसा कोई पर्टिकुलर सीन था इस फिल्म में, you know पूरी पिक्चर ही अच्छी है, बट एक कोई ऐसा सीन जिसको देख के रोंगटे खड़े हो गए हो या फिर आंखों में नमी आ गई हो, कौन सा सीन था वो आपके लिए?
The last one, आखिरी scene, the reality.
आखिरी सीन।
बीच में तो ऐसा था, ये तो ऐसे दिखाए हैं, तो रियल लाइफ में तो जि- जिनके पास ऐसी बीती होगी, I could I could not bear it in the movie. जिनके ऊपर ऐसी बीती होगी उनकी उनकी उन how they may be facing it. It's a very real real story.
Ji.
Hats off to uh, Agnihotri and all that. The way he has made a movie, it is a fantastic. I would like to see many times.
Okay, thank you so much.
Yeah.